राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको छठ पर्व की पूजन विधि, मुहूर्त और इसकी पौराणिक व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। छठ पर्व कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि 20 नवंबर को सर्वार्थ सिद्ध योग में मनाया जाएगा। षष्ठी तिथि 19 नवंबर को रात नौ बजकर अट्ठावन बजे से प्रारंभ होगी और 20 नवंबर को रात नौ बजकर उनतीस बजे तक रहेगी। इसके अगले दिन सूर्य को सुबह अर्घ्य देने का समय छः बजकर अड़तालीस मिनट पर रहेगा। छठ पूजा चार दिन का पर्व होता है। यह दीपावली के छठवें दिन से मनाया जाता है, इसलिए छठ पर्व कहलाता है। छठ पर्व 18 नवंबर को रवि योग में प्रारंभ होगा तथा 21 नवंबर को समाप्त होगा। पहला दिन नहाय खाए का होगा। छठ पर्व का पहला दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 18 नवंबर बुधवार को ही शुरू हो गया। इस दिन नहाय खाए होता है। व्रत रखने के लिए महिलाएं स्नान आदि से निवृत्त होकर नए वस्त्र धारण करती हैं और शाम को शुद्ध भोजन किया जाता है। दूसरा दिन खरना कार्तिक माह की शुक्ल पक्ष की पंचमी को महिलाएं पूरे दिन व्रत रखती हैं और शाम को भोजन करती हैं। शाम को गुड़ की खीर बनाकर खाई जाती है। तीसरा दिन षष्ठी पर सर्वार्थ सिद्धि योग है और इसमें पूजन कैसे करना है वो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। छठ पूजा का मुख्य दिन षष्ठी का दिन कहलाता है, जो 20 नवंबर शुक्रवार को सर्वार्थ सिद्धि योग में मनाया जाएगा। इस दिन छठ पर्व का प्रसाद बनाया जाता है, जिसमें चावल के लड्डू, फल, बांस से बनी टोकरी में रखे जाते हैं एवं टोकरी की पूजा की जाती है। व्रत रखने वाली महिलाएं सूर्य को जल अर्पित करती हैं। वह पूजा के लिए तालाब या नदी के स्नान पर डूबते सूरज की पूजा करती हैं। चौथे दिन सूर्य के समय सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है, पूजा की जाती है। उसके पश्चात प्रसाद का वितरण कर छठ पूजा संपन्न की जाती है। इस दिन शक्करकंदी, लौकी व गन्ना खरीदा जाता है और पूजा की जाती है। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को नहाय खाए से शुरू होने वाले व्रत के दौरान छठ व्रती स्नान व पूजा पाठ के बाद शुद्ध अरवा चावल, चने की दाल, कद्दू की सब्जी लेते हैं। पंचमी को दिन भर खरना का व्रत रखकर व्रती शाम को गुड़ से बनी खीर, रोटी और फल का सेवन करते हैं। इसके बाद शुरू होता है 36 घंटे का निर्जला व्रत। छठ महापर्व के तीसरे दिन शाम को व्रती डूबते सूरज की आराधना करते हैं और अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य देते हैं। पूजा के चौथे दिन व्रतधारी सूर्य को दूसरा अर्घ्य समर्पित करते हैं। इसके पश्चात छत्तीस घंटे का व्रत समाप्त होता है। व्रत में अन्न जल ग्रहण करते हैं और फिर व्रती अन्न जल ग्रहण करते हैं। इस अर्घ्य में फल और नारियल के अतिरिक्त ठेकुओं का काफ़ी प्रचलन होता है। छठ पूजा की तिथि 20 नवंबर 2020 को है। छठ पूजा का शुभ मुहूर्त 20 नवंबर 2020 है। यह रात्रि षष्ठी तिथि प्रारंभ होगी रात ग्यारह बजकर उनतीस मिनट से और समाप्त होगी अगले दिन दस बजकर। छठ पूजा का महत्व। छठ पूजा का त्यौहार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाया जाता है। यह पूजा चार दिन तक चलता है। छठ पूजा की छठ पूजा, डाला छत, छठी माई, छठ छठ माई पूजा, सूर्य षष्ठी पूजा आदि नामों से जाना जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार राजा प्रियव्रत और उनकी पत्नी मालिनी के कोई संतान नहीं थी। इस बात से राजा रानी बड़े दुखी रहते थे। एक दिन उन्होंने संतान प्राप्ति के लिए महर्षि कश्यप से पुत्रेष्टि यज्ञ करवाया। यज्ञ संपन्न होने के बाद महर्षि ने मालिनी को खीर खाने को दी। खीर का सेवन करने से मालिनी गर्भवती हो गई और नवे महीने में उन्होंने एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन वह मरा हुआ पैदा हुआ। इस बात का पता जब राजा को लगा तो राजा बहुत दुखी हुए और निराश की होने की वजह से आत्महत्या करने का मन बना लिया। परंतु जैसे ही राजा ने आत्महत्या करने की कोशिश की तो उनके सामने भगवान की मानस पुत्री देवसेना प्रकट हुई और उन्होंने कहा कि मैं षष्ठी देवी हूँ, मैं लोगों को पुत्र का सौभाग्य प्रदान करती हूँ। इसके अलावा जो सच्चे मन, श्रद्धा और लगन से मेरी पूजा करते हैं, मैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हूँ। हे राजन, यदि तुम पूरे विधि विधान से पूजा करोगे तो मैं तुम्हें पुत्र रत्न प्रदान करूंगी। देवी के कहे अनुसार राजा प्रियव्रत ने कार्तिक शुक्ल की षष्ठी तिथि के दिन पूरे विधि विधान से पूजा की, व्रत किया, जिसके फलस्वरूप रानी मालिनी गर्भवती हुई और उन्होंने एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया। तभी से ये छठ पर्व का त्योहार मनाया जाने लगा है। एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार महाभारत काल में जब जुए में पांडव अपना सारा राजपाट हार गए, तब द्रौपदी ने छठ पर्व रखा था और द्रौपदी के व्रत से प्रसन्न होकर षष्ठी देवी ने पांडवों को उनका राजपाट वापस दिलवाया था। इसी प्रकार छठ का व्रत करने से लोगों के घरों में सुख समृद्धि, खुशहाली बनी रहती है। एक पौराणिक कथा के अनुसार लंका विजय के बाद राम राज्य की स्थापना के लिए कार्तिक शुक्ल षष्ठी को भगवान राम और माता सीता ने उपवास रखा था और सूर्य देव की आराधना की थी। साथ ही सप्तमी को सूर्य देव के समय पुनः अनुष्ठान करके सूर्य देव से आशीर्वाद प्राप्त किया था। एक दूसरी मान्यता के अनुसार छठ पर्व की शुरुआत महाभारत काल में हुई थी। सबसे पहले सूर्य पुत्र कर्ण ने सूर्य देव की पूजा शुरू की। कर्ण भगवान सूर्य के परम भक्त थे। वे प्रतिदिन घंटों कमर तक पानी में खड़े रहकर सूर्य को अर्घ्य देते थे। सूर्य की कृपा से ही वह महान योद्धा बने थे। आज भी छठ में अर्घ्य दान की यही पद्धति प्रचलित है। तो आज मैंने आपको छठ पर्व की विधि, मुहूर्त और पौराणिक कथाएं सुनाई, साथ में कुछ दंत कथाएं भी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आता है तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम या जय हो छठी मैया की जरूर लिखें। धन्यवाद।